कि कि आपका यहां पर सबसे पहले जब बॉटम नेट संट फिर आता है कंपर्शन फिर आता है कंपर्शन फिर आता है expansion and then last stroke होता है आपका exhaust stroke तो आपका यहाँ पर सबसे पहले जब bottom net center से compression start होता है bottom net center से piston move करता है top net center तक तो उस case में आपका क्या होता है कि वहाँ पर आपका compression start हो रहा है आपका air fuel mixture compress होने वाला है उसमें pressure का intensity बड़ेगा और volume कम होगा तो यहाँ पर pressure increase हो रहा है तो यह बी से सी तक में जब जा रहा है तो बी से सी तक के time में हम आपर spark ignite करते है and then बाद में expansion आता है अब हम देखते कि अपना combustion के तीन stages किस तरह से होता है तो जब हम यहाँ पर अपना compression stroke start हो रहा है तो drop down center पर पहुषने से कुछ 20 degree पहले spark ignite किया आता है अब वो spark ignite किया है तो air fuel mixture में properly burn होने के लिए जो timing लगता है वो होता है आपका ignition lag तो first stage जो होता है combustion का होता है ignition lag मतलब जब आपने spark produce किया है उस spark को ignite होने के लिए जो कुछ millisecond का timing लगता है वो हता है आपका ignition lag फिर जब ignite हो गया है air fuel mixture उसके बाद फिर वो further expand करता है expansion में क्या होता है कि आपका यहाँ पर air fuel mixture burn हो रहा है और वो एकदम से फिर increase करता है उसका pressure pressure increase काप होता है जब फ्लेम प्रपगेट करता है फ्लेम का अब flame उसमें आ चुका है ignition साट हो है flame अब पूरी तरह से uniformly उस पूरे cylinder में distribute होगा और layer by layer ignition साट होगा और पूरा अच्छा से flame प्रपगेट होगा वो जो second stage है वो आता है propagation of flame फिर third से जाता है जब आपका expansion स्टार्ट हो रहा है अब क्योंकि आपका वहाँ पर pressure बढ़ गया है अब piston को आपस से नीचे आना है वो push करता है piston को वो pressure के वैसे piston नीचे के तरफ move करता है वो आता है आपका expansion stroke expansion stroke में फिर वो after burning process है after burning मितलब जब आपका spark से ignite हो गया फिर propagate हो गया flame उसके बात का जो पूरा burning चल रहा है वो आता है आपका after burning process तो इस तरह से आपके 3-0 process complete होते है और यह होते है combustion की कुछ stages तो यहाँ पर धान में क्याता है कि यहाँ पर propagation of flame और उससे पहले जब ignite होता है तो top dead center से 20 degree पहले ही आपका spark plug spark को ignite करता है और उससे जो timing लगता है spark से flame produced होने में उससे बोलते है आपका ignition lag and then जब flame properly पूरा burn होता है उससे बोलते है आपका propagation of flame and जब पूरा flame बर्न हुआ पूरा air fill mixture बर्न हुआ उसके बाद वाला जो प्रसेस होता है उससे बोलते है after burning process जो कि ये तीन स्टेजस में आपका combustion होता है दोस्तो आज हमने सीखा है combustion engine combustion in SI engine तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है मेरा पढ़ाया समझ भा रहा है तो प्लीज मेरे वीडियो को like कीजिए अपने दोस्तों के शेयर कीजिए और मेरे चानल को subscribe भी कीजिए Thank you